इस वीडियो में हम बात करेंगे LG के UR7500 series के टीवी के बारे में। LG ने UR7500 series 2023 में लॉन्च किया है। इस सीरीज में आपको टीवी के चार साइजेस देखने को मिलेंगे, 43 इंच, 50 इंच, 55 इंच और 65 इंच। LG का यह टीवी सीरीज़ बहुत ज़्यादा डिमांडिंग टीवी सीरीज़ में से एक है। तो आइए इसके बारे में डिटेल में जानते हैं कि क्या इसके स्पेसिफिकेशंस हैं, क्या इसके फीचर्स हैं और इसके क्या प्राइस हैं और क्या इनके प्रोज एंड कॉन्स हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके डिज़ाइन की। तो इस टीवी में आपको ना के बराबर बेजल्स देखने को मिलेंगे, जिससे यह प्रीमियम दिखता है। टीवी की पूरी बॉडी गुड क्वालिटी की प्लास्टिक की है और साथ ही साथ स्टैंड भी प्लास्टिक की है। स्टैंड की तब जरूरत पड़ेगी जब आप इस टीवी को दीवार पर माउंट न करते हुए टेबल पर रखेंगे। कनेक्टिविटी ऑप्शन की बात करें तो सारे कनेक्टिविटी ऑप्शन इस टीवी के बैक साइड में दी गई है। 3 HDMI port दिए गए हैं, जिनमें से एक EARC 2.1 port है। इसके अलावा दो USB ports, 1 optical port और बाकी सभी ज़रूरी कनेक्टिविटी जैसे ब्लूटूथ 5.0 और डुअल बैंड वाईफाई का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। रिमोट की बात की जाए तो UR7500 series में मैजिक रिमोट की जगह सिंपल रिमोट मिलेगा, जिसमें वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट नहीं है। अगर आप मैजिक रिमोट लेना चाहेंगे तो उसे अलग से अमेजन से परचेज करनी होगी। मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टीवी के साथ साथ मैजिक रिमोट का भी लिंक दे दिया है, आप वहां से इसे ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। डिस्प्ले की बात करें तो LG UR7500 के अंदर आपको 8 बिट FRC मिलता है। साथ ही साथ LG UR7500 में IPS और VA panel इन दोनों में से कोई भी मिल सकता है। अगर आप इस टीवी का 43 इंच, 55 इंच और 65 इंच साइज़ खरीदते हैं तो आपको ये नहीं पता चलेगा कि इनमें से कौन सा पैनल दिया है। आपको ये तब पता चलेगा जब आप इस टीवी को रिसीव कर लेंगे। लेकिन अगर आप UR7500 का 50 इंच का साइज़ लेंगे तो आपको डेफिनेटली VA panel ही मिलेगा। VA panel और IPS panel के अपने कुछ कमियां और खूबियां हैं। आप IPS और VA panel में से कौन ज़्यादा अच्छा है ऐसा कुछ कह नहीं सकते। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि VA panel वाले टीवी में आपको ब्लैक्स बहुत अच्छे दिखते हैं। जब आप इस टीवी के बिल्कुल सामने बैठे होते हैं तो उस समय आपको VA panel वाले टीवी का बेस्ट एक्सपीरियंस मिलता है। लेकिन जब आप किसी एंगल या साइड में बैठकर इस टीवी को देखते हैं तब आपको कलर्स में थोड़ा ड्रॉप नज़र आ सकता है। VA panel वाले टीवी डार्क रूम में ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं, लेकिन यदि आपके रूम में डायरेक्ट सनलाइट आता है या आपका रूम ब्राइट है तो ऐसे में आपको एक IPS panel वाले टीवी को ही कंसीडर करनी चाहिए। LG UR7500 में पीक HDR brightness आती है अप्रोक्स 370 नीट्स के आसपास। LG UR7500 में आपको HDR10 और HLG का भी सपोर्ट मिलता है। पिक्चर क्वालिटी की बात की जाए तो यह टीवी बहुत ही शानदार HDR capabilities और बेटर क्लियरिटी के साथ आता है। LG UR7500 के प्रोसेसर की बात करें तो इसमें powerful alpha 5 generation 6 picture processor मिलता है, जिसकी वजह से आपको एब्सोल्यूट नेचुरल कलर प्रोफाइल देखने को मिलता है।
व्यूइंग एंगल की बात करें तो आईपीएस पैनल में कॉर्नर पर ना के बराबर यानी कि 10% का कलर लॉस देखने को मिलता है, जबकि बीए पैनल पर 20 टू 25% कलर लॉस देखने को मिल सकता है। सॉफ्टवेयर की बात की जाए तो UR7500 में वेब ऑपरेटिंग सिस्टम 23 देखने को मिलता है। लास्ट ईयर के मुकाबले इस ऑपरेटिंग सिस्टम में लैग कम देखने को मिलेगा, जो कि अच्छी बात है। इसके अलावा इसमें आपको एप्पल एयरप्ले, HGIG और ऑटो लो लेटेंसी मोड भी देखने को मिलता है, जिससे आप गेमिंग का भी मजा ले सकते हैं। गेमिंग की बात की जाए तो चूंकि इस टीवी के अंदर ऑटो लो लेटेंसी मोड और HGIG का सपोर्ट मिलता है और जब आप गेमिंग डैशबोर्ड को ऑन करते हैं तो आपको वो सारे फीचर देखने को मिलेंगे, जैसे कितने रिफ्रेश रेट पर यह काम कर रहा है, आप गेम के कॉन्ट्रास्ट को कम या ज़्यादा कर सकते हैं और भी बहुत सारे फीचर्स को अप या डाउन कर सकते हैं, जिससे आप एक ऑप्टिमम फीचर पा सकते हैं। ऑडियो क्वालिटी की बात की जाए तो इसमें आपको 20 वाट्स के स्पीकर्स देखने को मिलेंगे, जो डॉल्बी डिजिटल के सपोर्ट के साथ आते हैं। चूँकि 20 वाट्स के स्पीकर्स हैं तो आपको इनमें सिनेमैटिक एक्सपीरियंस की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। अगर आपको इस टीवी के साथ सिनेमैटिक एक्सपीरियंस चाहिए तो अलग से साउंड बार्स परचेस करनी होगी। डॉल्बी डिजिटल की वजह से ऑडियो क्लियर सुनाई देते हैं। वारंटी की बात करें तो 1 ईयर ऑन प्रोडक्ट वारंटी मिल जाती है और 1 year additional warranty on panel मिल जाता है। प्राइस की बात करें तो 43 इंच वाले साइज़ के टीवी का प्राइस है 32,000 रुपीज़ के आसपास। वहीं पे 50 इंच वाले साइज़ का प्राइस है 41,000 रुपीज़ के आसपास। 55 इंच वाले साइज़ के टीवी का प्राइस है 45,000 रुपीज़ के आसपास। वहीं पर 65 इंच वाले साइज़ का प्राइस है 72,000 रुपीज़ के आसपास। डिस्क्रिप्शन में इस सब का लिंक दिया गया है, आपको इनमें से कोई भी साइज़ पसंद आ रहा है तो उसे ऑनलाइन अमेजन से परचेस कर सकते हैं। प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो सबसे पहले कॉन्स की बात करते हैं तो इसमें डॉल्बी विजन का सपोर्ट नहीं दिया गया है। प्रोसेसर की बात करें तो 1 ईयर हो गए, अभी तक अल्फा 5 जनरेशन 6 का ही प्रोसेसर देखने को मिलता है। प्रोसेसर में अभी तक कोई चेंज नहीं मिलता है। प्रोज की बात करें तो इसका पैनल ब्राइट है, HDR10 Pro performance excellent है, वेब ऑपरेटिंग सिस्टम लैग काफ़ी इम्प्रूव्ड है, इसका HDR10 performance भी काफ़ी अच्छा है। इस टीवी में मोशन ब्लर कंट्रोल्ड है। तो दोस्तों अगर आपको ये टीवी पसंद आ रहा हो तो इसे आप डिस्क्रिप्शन में जाके ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहें। तब तक के लिए अलविदा, thank you.